हेलो गाइस, मेरा नाम है सक्षम डोबरियाल और ये है Nrx knowledge channel. और बस वही वाली बातें जो रहती है हमेशा चलती रहती है। अभी मैं आपको जो अभी वीडियो बना रहा हूँ वो चीज़ के ऊपर बना रहा हूँ जिसका नाम है एल्कोलॉइड, और ये है हमारी Pharmacognosy से रिलेटेड, ठीक है। Pharmacognosy, ठीक है, मेरा बहुत प्यारा प्यार, ठीक है, सब्जेक्ट का अगर बोले तो, ठीक है, वैसे तो बहुत प्यार है ये, इसमें अगले एक और प्यार आता है। तो मैं बताऊंगा आज alkaloids होते क्या है और alkaloids है क्या, ठीक है। वैसे सबको पता ही है बेसिकली, बट मैं क्या सोचता हूँ, मैं अपनी डेफिनेशन खुद जो भी रहता है बुक से, अलग अलग बुक से पढ़ के क्या रहता है, बहुत सिंपलिसिटी उस चीज़ को बनाने की कोशिश करता हूँ कि बहुत ज़्यादा सिंपल, तो उसके बारे में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं alkaloids होते क्या हैं, बहुत आराम आराम से बताऊंगा alkaloids होते क्या हैं। देखिए, जो alkaloids रहते हैं, alkaloids वो असलियत में एक वर्ड से आए हैं जिन्हें हम एल्कली कहते हैं। एल्कली, क्योंकि alkaloids में alkaloids का एल्कली लग रहा है ना, ये एल्कली शब्द है। एल्कली का मतलब होता है बेसिक, बेसिक एक होता है एसिड और एक होता है बेसिक, दोनों मिलते हैं तो बनते हैं सॉल्ट। तो ये जो एल्कलॉइड है, ये एल्कलॉइड का शब्द कहां से आया है? बेसिक से आया। बेसिक मतलब क्या आ सकता है? एल्कली नेचर से आया है। मैंने एल्कलॉइड के बारे में क्या लिखा था जब मैं वीडियो बनाने से पहले, क्या लिख रहा था? एल्कलॉइड जो होते हैं वो वर्ड तुम्हारा एल्कली से होते हैं, जो मैंने आपको बात बता दी है। लेकिन और ये जनरली बेसिक होते हैं। जनरली, जनरली का मतलब है कि most of the time alkaloid basic होते हैं, लेकिन ऐसा जरूरी नहीं होता। बोला जाता है एल्कलॉइड सारे पॉइजनस होते हैं, ऐसा भी जरूरी नहीं होता। पुराने समय की अगर हम बात करें alkaloids के बारे में, तो alkaloids के बारे में पुराने समय में क्या था? पुराने समय में जो alkaloids होते थे, जो कि सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स हैं, जो आप समझ रहे होंगे, ये पॉइजनस होते थे। पॉइजनस मतलब जहरीले होते थे, ये जहरीले होते थे। हमारे alkaloids क्या होते थे? ये पॉइजनस होते थे, ठीक है। इन्हें बोला जाता था ये क्रिस्टल फॉर्म में है। अब ये जितनी बातें मैं आपको बता रहा हूं ये क्रिस्टल फॉर्म में, ये इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स है, ये इनकी विशेषता है, पर ऐसा जरूरी नहीं होता। इनको बोला जाता है कि ये कलरलेस भी थे, ठीक है। ये भी बात क्या रहेगी, ऐसा जरूरी नहीं होता। ये मैं आपको समझाऊंगा इसके क्या-क्या एक्सेप्शन केस रहते हैं, क्योंकि जो भी चीज रहती है फार्मेसी में, चाहे जितने सब्जेक्ट हैं, उसकी रीढ़ की हड्डी केमिस्ट्री रहती है, और केमिस्ट्री में हमेशा, रासायनिक विज्ञान में हमेशा एक्सेप्शन केस रहते हैं। alkaloids फर्स्ट डिस्क्राइब किए थे 1890 में फ्रेडरिक मेसनर ने एटीन नाइनटीन, अ, 1819 में, और उन्होंने सबसे पहले आइसोलेट करके निकाला था, आ, क्या बोलते हैं, ड्रग निकाला था, और उसके बाद उन्होंने एल्कलॉइड का टर्म दिया था। एल्कलॉइड अगर हम केमिकली टर्म देखें कि एल्कलॉइड होता क्या है केमिकली, तो असलियत में ये एक साइक्लिक रिंग, इनके अंदर जो अगर हम इनकी केमिस्ट्री की विशेषताएं देखें, ठीक है, केमिस्ट्री की विशेषता में क्या रहेगा, साइक्लिक होते हैं, ठीक है, इनके अंदर नाइट्रोजन एक या फिर एक से ज्यादा होता है, एक या एक से ज्यादा होता है, ठीक है, और ये नाइट्रो हेटेरोसाइक्लिक रिंग में होते हैं। पर यह भी चीज पूरी तरीके से जरूरी नहीं होती है, ऐसे बहुत सारे एल्कलॉइडल अमीन्स भी होते हैं। alkaloids अगर हम बात करें Pharmacognosy में, जो कि नेचुरल चीज़ों से निकलती है, जो कि हम नेचुरल चीज़ से एक्सट्रैक्शन करते हैं, इसके अंदर मैं आपको बता दूं, हमेशा ध्यान रखें कि Pharmacognosy में सिर्फ प्लांट के बारे में बात नहीं होती है, एनिमल्स की भी बात है, माइक्रोब की भी बात है, फंगाई की भी बात है, पूरी सबकी बात रहेगी, क्योंकि यहां पर हम पूरी बात कर रहे हैं नेचुरल रिसोर्सेज के अंदर, ठीक है, पूरी तरीके से प्योर नहीं है चीज़, ठीक है। अगर हम बात करें तो प्लांट से भी ये ऑब्टेन्ड होते हैं, प्लांट से भी ये ऑब्टेन्ड होते हैं, ठीक है। बहुत सारे ऐसे रहते हैं, आपने सुने होंगे सर्पगंधा, ठीक है, ऐसे ऐसे करके, अफीम, ये सब चीज़ें रहती हैं, ठीक है। और जो आपके alkaloids रहते हैं वो आपके जानवरों से भी निकलते हैं, आपके माइक्रोब से भी निकलते हैं। जैसे सायोसाइनिन होता है वो आपको स्यूडोमोनास एरिजिनोसा नाम के एक सूक्ष्म जीव से निकलता है, जिसे हम माइक्रोब कहते हैं अंग्रेजी में, ठीक है। उसके बाद आपका क्या बोलते हैं मस्क्यू मस्क पायरिडीन, आपका जो आप देखे होंगे आपने क्या रहता है कि आपके जो रूम फ्रेशनर आते हैं घर में, ठीक है, उसमें मस्क डियर, कस्तूरी हिरण, फीमेल कस्तूरी हिरण, उससे निकलता है आपका मस्क पायरिडीन नाम का केमिकल निकलता है, वो फ्रेगनेंस के भी काम आता है। और ज़्यादा अगर बाल बढ़ जाते हैं, ग्रोथ हो जाती है, ग्रोथ हो जाती है हेयर्स की, तो उसमें भी उसको रोकने के काम आता है। तो अगर हम बात करें alkaloids ऑब्टेन होते हैं हर नेचुरल रिसोर्सेज से, ठीक है, जो मैंने आपको कुछ कुछ बताया, इसमें पूरी तरीके से हम प्लांट भी नहीं कहेंगे, ठीक है, इसमें जानवर भी आते हैं और आपके माइक्रोब भी आते हैं, क्योंकि अब मैंने आपको बताया कि हर चीज़ में एक्सेप्शन रहता है, पर मोस्ट ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स हम लेकर चलते हैं इस चीज़ के बारे में। तो जैसे मैंने आपको बताया कि केमिकली ये आपके नाइट्रोजन सब्सटेंस होते हैं जो आपकी हेटेरोसाइक्लिक रिंग के अंदर रहते हैं। और अगर हम बात करें कि कुछ अलग विशेषताओं की, तो ये क्या रहते हैं, आपके साइक्लिक रहते हैं, टॉक्सिक होते हैं नेचर में, ठीक है। उसके बाद ये क्या बोलते हैं, कलरलेस होते हैं, ऑप्टिकली इनएक्टिव होते हैं, पर हर चीज़ ज़रूरी नहीं होती, कलर वाले भी होते हैं, सब कुछ होता है, एक्सेप्शन केस रहता ही है। आप बिल्कुल बिल्कुल ऐसा समझ लीजिए कि एक जानवर पाया जाता है ऑस्ट्रेलिया में जिसे हम प्लेटिपस कहते हैं, जो आगे से एक बतख की तरह होता है और अगर पीछे से उसकी पूरी बॉडी की बात करें तो रोडेंट की तरह होता है। वो अंडे देने वाला मैमल है, पर उसे हम कंसिडर मैमल में इसलिए करते हैं क्योंकि उसके अंदर मेमोरी ग्लैंड्स प्रेजेंट है। तो इसकी भी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स जितनी भी होंगी वो मानी जाएंगी कि बिल्कुल ये सही है, मतलब एल्कलॉइड की कैरेक्टरिस्टिक्स मानी जाएंगी, और कुछ alkaloids की कैरेक्टरिस्टिक इनमें से मानी नहीं जाएगी। आगे हम बात करते हैं तो लेडनबर्ग नाम के एक साइंटिस्ट थे, लेडनबर्ग नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने बोला कि अब मैं बोलूंगा कि मेरे हिसाब से एल्कलॉइड क्या होता है। तो लेडनबर्ग नाम के एक साइंटिस्ट ने 1880 में क्या बोला, 1880 में, कि मैं एल्कलॉइड की परफेक्ट डेफिनेशन दूंगा, पूरा निचोड़ बना के दूंगा। ऐसे तो बहुत सारी कैरेक्टरिस्टिक्स होती भी हैं और ऐसी बहुत सारी कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं भी होती हैं। तो उन्होंने एक बहुत अच्छा निचोड़ दिया। उन्होंने बोला alkaloids एक सेकेंडरी मेटाबोलाइट सब्सटेंसेस हैं जिनके अंदर नाइट्रो हेटेरोसाइक्लिक रिंग में नाइट्रोजन एक या एक से ज़्यादा है, ठीक है। अब नाइट्रोजन क्या है, नाइट्रोजन जितने भी रासायनिक विज्ञान में जाते हैं कि उसके जो लोन पेयर होते हैं वो उसे बेसिक बनाते हैं, बेसिक बनाते हैं, और बेसिक को हम क्या कहेंगे, अल्कली बनाते हैं। तो उन्होंने आखिर में आके ये चीज़ का निचोड़ दिया कि alkaloids होता क्या है, ठीक है। alkaloids के अंदर बहुत सारे प्लांट्स भी आते हैं, अलग-अलग जगह से इस्तेमाल भी करे जाते हैं, कभी-कभी पूरे पौधे को इस्तेमाल करा जाता है और कभी-कभी जड़ों को भी इस्तेमाल करा जाता है, जड़, लीव्स, बहुत सारी चीज़ों का। जैसे जड़ का एग्जाम्पल है, एक रूट से निकलता है, रूट का ऑब्टेन करा जाता है, जो जड़ रहती है वो रहता है रॉवोल्फिया सरपेंट, आ, क्या बोलते हैं, सरपेंटीना, ठीक है। ये आपका बहुत अच्छा हाइपरटेंसिव काम करता है, ठीक है, रॉवोल्फिया सर्पेंटीना, ऐसे ऐसे रहते हैं, बहुत सारे रहते हैं, ओपियम से भी बहुत सारा निकलता है, ऐसे ऐसे करके, तो उनकी बहुत सारी अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक्स भी रहती है। पर मैं आपको अगर इतना बताऊं कि ये क्या रहता है, एल्कलॉइड रहता है, मैंने आपको उसकी बेसिक डेफिनेशन बता दी, एज अ लेडनबर्ग की बता दी, एज अ मेसनर की बता दी, वो चीज़ तो सेम ही रहेगी। अब जैसे इनकी कुछ अलग कैरेक्टरिस्टिक्स है, ऑर्गेनोलेप्टिक कैरेक्टरिस्टिक्स है जो आप इसे पहचान सकते हैं, इसे देख के पहचान सकते हैं, वो चीज़ मैंने बता दी। लेकिन मैंने ऐसा बोला as a chemical, as a physical characteristics, ऐसा ज़रूरी कुछ कुछ स्पीशीज़ में नहीं होता, तब भी उन्हें एल्कलॉइड कंसिडर किया जाता है। इवन इनके बहुत सारे केमिकल टेस्ट भी होते हैं, कुछ कुछ स्पीशीज़ इसे नहीं पार कर पाती, कुछ कुछ स्पीशीज़ पार कर जाती है, जो नहीं भी पार करती अगर वो और चीज़ों में सूटेबल है तो तब भी, भी उसको एल्कलॉइड कंसिडर करा जाएगा। दूसरी बात ये, एल्कलॉइड ऑब्टेन प्लांट से भी होते हैं, एनिमल से भी होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से भी होते हैं। ये वाली चीज़ मैंने आपको बता दी, ठीक है। बाकी हम इसके बारे में आगे बात करेंगे कि केमिकली और फिजिकली इनकी प्रॉपर्टीज क्या है and what are the exception cases जो कि करेक्टरिस्टिक को मान नहीं रही हैं, डिसोबे कर रही है, but still they are alkaloid in nature. ठीक है, अगली वीडियो में बात करेंगे कि केमिकल और फिजिकल करेक्टरिस्टिक्स क्या होती है एल्कलॉइड के बारे में। तब तक मेरा नाम है S A K S H A M D O B R Y A L.